Coinswitch Kuber एक crypto एक्सचेंज है और उनका एड्स तो आपने देखा ही होगा टीवी पे, मोबाइल पे, और उनका एड्स मैंने भी देखा था। आप में से काफ़ी सारे लोगों की तरह मैंने भी crypto में इन्वेस्ट किया था और अलग-अलग एक्सचेंजेस में इन्वेस्ट करके ट्राई किया था। और आज के इस वीडियो में मैं आपको coinswitch kuber में मेरा जो इन्वेस्टमेंट था उसका क्या मेरा एक्सपीरियंस है, तो आप कह सकते हो कि ये एक एक्सपीरियंस बेस्ड रिव्यू है। और आप ये कह सकते हो कि ये मेरा एक्सपीरियंस और मेरे रिसर्च के ऊपर बेस्ड एक वीडियो है। बाकी सारे एक्सचेंजेस की तरह coinswitch kuber में भी आप 80 प्लस कॉइन्स खरीद सकते हो। ये प्लेटफॉर्म इंडिया की जो टॉप एक्सचेंजेस है उनके लिक्विडिटी को यूज करता है। इनके पास सारे मेजर जो भी कॉइन्स है वो लिस्टेड है और आप उनके पास से ये खरीद सकते हो। यहाँ पे कॉइन बाई करना काफी इजी है, काफी सिंपल है, लेकिन एक कैच है यहाँ पे। बाकी ट्रेडर्स की तरह आप अपने कॉइन्स को विड्रॉ करना चाह सकते हो या फिर अपने कॉइन्स को दूसरे किसी वॉलेट पे ट्रांसफर करना चाह सकते हो, लेकिन आप इसमें वो नहीं कर पाओगे। अदर एक्सचेंजेस लाइक मेटामास्क या फिर ट्रस्ट वॉलेट, अब ये एक काफी बड़ा फ्लॉ है क्योंकि ये आपका जो डिसेंट्रलाइजेशन है इसके अगेंस्ट है। अब आप पूछ सकते हो कि utsav ये डिसेंट्रलाइज्ड क्या है, तो एक्सप्लेन करता हूं। डिसेंट्रलाइज्ड cryptocurrency एक्सचेंजेस ऑपरेट करता है डिसेंट्रलाइज्ड तरीके से ही, यानी यहां पे कोई भी थर्ड पार्टी का इंटरफेरेंस नहीं होता है। अब coinswitch kuber यहां पे थर्ड पार्टी की तरह काम कर रहा है या फिर एक्ट कर रहा है और उसने विड्रॉ बंद कर दिया है। अब अगर coinswitch kuber ने इसके अगेंस्ट में क्या कहा है या फिर उन्होंने ऑफिशियली क्या कहा है वो मैं आपको पढ़ के सुनाता हूं। We are currently engaging with regulators and policy makers in bringing regulations. Until some clarity is achieved, the crypto withdrawal function will remain disabled on the Coinswitch Kuber platform. अब ये क्या कहना चाहते हैं कि इंडियन गवर्नमेंट ने मना किया है cryptocurrency विड्रॉल्स के लिए? नहीं, गवर्नमेंट ने ऐसा कुछ नहीं कहा है और ये cryptocurrency डिसेंट्रलाइजेशन के अगेंस्ट में है और इसे स्टॉप करना चाहिए, क्योंकि coinswitch kuber के पास कोई राइट नहीं है किसी यूजर के कॉइन को होल्ड करके रखने के लिए और उनका विड्रॉल्स स्टॉप करने के लिए। मैंने जो सीखा उसके बेसिस पे मेरा आपसे सजेशन यही रहेगा कि प्लीज अगर आप cryptocurrency में इन्वेस्ट करते हो, इन्वेस्ट करने से पहले जैसे आप स्टॉक या फिर म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने से पहले रिसर्च करते हो, उसी तरीके से रिसर्च कीजिए और ऐसे प्लेटफॉर्म से बच के रहिए जो आपको रोकता है अपने इन्वेस्टमेंट के ऊपर डिसीजन लेने से। प्लीज ये एड्स देख के प्लीज भूलिए मत, अपना रिसर्च अपनी जगह पे है क्योंकि पैसा अल्टीमेटली अपना है। तो वहां पे अगर आप गलत जगह पे इसे इन्वेस्ट कर दोगे तो उसके बाद पछताना भी आपको ही पड़ेगा। That's all दोस्तों, यही आपसे Share करना था या फिर आपको बताना था, जिससे आप अपने पैसे को मतलब ठीक तरीके से इन्वेस्ट कर पाओ, ना कि कहीं पे जाके पैसा आप इन्वेस्ट कर दो फिर अपना ही पैसा आप विड्रॉ ना कर पाओ। That's all दोस्तों, thank you so much for watching, I love you, चलो बाय।